Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and students, जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि आज 9 जुलाई है एंड आज से ही UGC NET examination जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। सो, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि 9 जुलाई मॉर्निंग शिफ्ट में Paper 1 का लेवल क्या था, पेपर इजी था, मॉडरेट था या डिफिकल्ट था। सो ओवरऑल पेपर का लेवल भी मैं आपको बताऊंगी। इसके साथ ही हर एक यूनिट में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए थे ये भी हम डिस्कस करेंगे एंड कौन-कौन से यूनिट वाइज कौन-कौन से टॉपिक एग्जाम में आए थे, किस टॉपिक से किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जितने भी टॉपिक्स अभी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ ये सभी हमारे स्टूडेंट्स ने ही हमें बताए हैं जो अभी-अभी कुछ देर पहले ही एग्जाम दे करके आए हैं। सो अच्छे से इन टॉपिक्स को नोट कर लीजिएगा। सो, आगे बढ़ते हैं। इसके साथ ही स्टूडेंट्स एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहती हूँ, वो ये है कि अगस्त में भी हमारा एग्जाम है ugc net का, तो उन स्टूडेंट्स के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हम लेकर आए हैं। सो, अगर आप लोगों की Paper 1 की प्रिपरेशन आपको ऐसा लगता है कि अभी तक अच्छे से नहीं हुई है, आप उसमें श्योर नहीं हो कि अच्छा स्कोर कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, तो आपकी प्रिपरेशन को और अच्छा बनाने के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं 30 days test series for UGC NET paper 1। ये बिल्कुल गारंटीड क्वेश्चंस हैं। इसमें आपको यूनिट वाइज कंप्लीट सिलेबस मिलेगा। जिस भी यूनिट को आप पढ़ते हो उसका अगर आप टेस्ट लेना चाहते हो, देखना चाहते हो कि कितने कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, तो आप इस टेस्ट, टेस्ट सीरीज को ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। ये सभी गारंटीड क्वेश्चंस हैं। इसमें most expected, most repeated questions को भी हमने इंक्लूड किया है ताकि आप लोगों की प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे से हो जाए। इसमें आपको इसके साथ ही मिलते हैं 30 मॉक टेस्ट विद सॉल्यूशन, तो ये आपकी प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बूस्ट करेगा। तो जल्दी से आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए या तो आप लोग स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कीजिए या फिर आपको क्या करना होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे ऐप ग्लोबल ऑनलाइन का आपको लिंक मिलेगा, उस ऐप को बिल्कुल फ्री में आप डाउनलोड कीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको जाना है स्टोर सेक्शन पे। स्टोर सेक्शन पे जाने के बाद ये सर्च बार मिलेगा, यहाँ पे आप लिखिए 30 डेज टेस्ट सीरीज। तो जैसे ही 30 डेज लिखते हो ये कोर्स आपके सामने आ जाएगा। इस पे आप लोग क्लिक कीजिए। इस पे क्लिक करते ही इसका ओवरव्यू भी आप यहाँ पे देख सकते हो एंड जैसे ही आप कंटेंट सेक्शन पे क्लिक करते हो आपको मिलेगा full syllabus mock test and unit wise आपको कंप्लीट यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिलती जाएगी। आप इस तरह से यहाँ पे देख सकते हो। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे लेवल बाय लेवल आप लोगों को यहाँ पे कंप्लीट टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करनी है। तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए या फिर आप डाउनलोड कीजिए एंड इस फ्री टेस्ट सीरीज को जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। आते हैं स्टूडेंट्स अपने मेन वीडियो पे, मेन कंटेंट पे, जहां पे हम यूनिट वाइज आपको बताएंगे कि पेपर में Shift 1 में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे या फिर कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आया था। तो सबसे पहले शुरू करते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट से। जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया है कि teaching aptitude unit most important unit होती है। 5 क्वेश्चंस जनरली एनटीए बोलता है कि 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन इस शिफ्ट में टीचिंग एप्टीट्यूड से टोटल 7 क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आप देख सकते हो कि टोटल 14 नंबर आप यहाँ पे अपने पक्के कर सकते हो, बिल्कुल ठीक है।
सो, इसमें पहला क्वेश्चन जो है वो तो पूछा गया था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ टीचिंग से, आप इनको नोट कर लीजिए। पहला पूछा गया था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ टीचिंग से, दूसरा पूछा गया था डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टीचिंग से, ठीक है। इसमें जो भी फॉर्मेट आते हैं ना, इनडायरेक्ट टीचिंग के क्या क्या फॉर्मेट्स हैं, डायरेक्ट टीचिंग के क्या क्या फॉर्मेट्स हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हमारा बिहेवियरिज्म थ्योरी से। सो बिहेवियरिज्म थ्योरी, जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया है, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक होता है, एग्जाम में आता ही आता है। एंड इसमें बेसिकली हमारे पास दो टाइप्स होते हैं, ठीक है। एक होता है ऑपरेंट, दूसरा होता है क्लासिकल। सो, इस बार जो एग्जाम में बिहेवियरल थ्योरी से पूछा गया था वो आया था ऑपरेंट थ्योरी से। नेक्स्ट जो सीरीज है उसमें एक्सपेक्ट हम ये करते हैं कि क्लासिकल से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। सो हमेशा ये एनालिसिस जो है स्टूडेंट्स काम करता है, तो आप लोग इसको ज़रूर अच्छे से समझिएगा, जो भी चीज़ें मैं बता रही हूँ उन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन Teaching aptitude से जो है वो पूछा गया था हमारा इवैल्यूएशन से। हमेशा की तरह जैसे मैं आपको बताती हूँ कि इवैल्यूएशन सिस्टम एग्जाम में आता ही आता है। सो इवैल्यूएशन के जितने भी टाइप्स होते हैं, ठीक है, उनसे क्वेश्चन पूछा गया था। बेसिक डेफिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन था। एंड जो ओवरऑल Teaching aptitude का लेवल था वो था इजी टू मॉडरेट, यानी कि अगर आप लोगों ने बेसिक हमारी जो हमारी रात को नौ बजे एंड सुबह सात बजे बिल्कुल लाइव क्लासेस होती हैं, अगर आपने उनको भी अटेम्प्ट करते हो ना आप लोग लास्ट वन मंथ से भी, तो भी आई गारंटी कि आप Teaching aptitude में सेवन में से सेवन स्कोर कर सकते हो। इसके साथ ही एक आया था ट्रेडिशनल टीचिंग मेथड, कि अगर ट्रेडिशनल जो टीचिंग मेथड होता है उसमें क्या क्या चीज़ें हमें सपोर्ट करती हैं, जैसे कि ये है ना teaching support system, so traditional में हमें क्या क्या सपोर्ट मटेरियल मिलता था। अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नेक्स्ट जो शिफ्ट्स हैं उसमें मॉडर्न एंड आईसीटी से क्वेश्चन पूछा जाए, तो आप लोग इसको ज़रूर पढ़िएगा। एंड वैसे तो स्वयं स्वयं प्रभा एंड मूक जो है वो एनटीए के फेवरेट टॉपिक्स हैं, लेकिन Teaching aptitude में से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया था, तो आप लोग भी इस तरह के जो जो चीज़ें मैंने बताई है इनको ज़रूर नोट कीजिए एंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी जो बताए हैं उनको भी पढ़कर जाइएगा। आते हैं अपनी दूसरी यूनिट पे जो कि है research aptitude. So research aptitude भी जैसे कि मैंने हमेशा की तरह बताया है कि ये दो यूनिट्स जो हैं सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इन्हीं से पूछे जाते हैं। सो रिसर्च एप्टीट्यूड से भी टोटल एट क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे। सो, पहला क्वेश्चन जो है वो आया था रिसर्च एथिक्स से, जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया है रिसर्च एथिक्स से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। सो, इसकी जितनी डेफिनेशंस है, जितनी स्टेटमेंट्स हैं प्रीवियस ईयर जो आई हैं, आप अगर उनको भी पढ़ लेते हो ना तो भी आपका रिसर्च एथिक्स टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। इसमें ऐसे आया था जैसे कि मान लीजिए हमारे पास फाइव टू सिक्स स्टेटमेंट्स दी हैं, आपको बताना है कि रिसर्च एथिक्स कौन कौन सी स्टेटमेंट्स को सेटिस्फाई करता है, तो उस बेसिस पे आपको कोड्स सेलेक्ट करने थे, राइट। सो ये इजी क्वेश्चन था।
एंड एक आता है हमारे पास positivism and post positivistic approach, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था एंड ये डायरेक्ट डेफिनेशन क्वेश्चन था। एंड नेक्स्ट एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इन दोनों में जो डिफरेंस हमने आपको बताया है कि डिफरेंस से रिलेटेड क्वेश्चन आता है वो नेक्स्ट शिफ्ट में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, सो ये थ्री टू फोर टाइप्स है, जैसे इनके नेम है, इनमें डिफरेंसेस हैं, वो आप लोगों ने अच्छे से पढ़कर जाना है। नेक्स्ट आता है हमारे पास हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस मैंने बताया है अनुमान लगाने के क्या-क्या मेथड्स होते हैं, परिकल्पना के क्या-क्या मेथड्स होते हैं। तो हाइपोथेसिस में वैसे आप देखोगे कि सिलेबस में कहीं पे भी अलग से मेंशन नहीं किया है हाइपोथेसिस, लेकिन हमेशा मैं बताती हूँ कि वो इंपॉर्टेंट है। तो हाइपोथेसिस में आते हैं हमारे पास कुछ टेस्ट, हाइपोथेसिस टेस्टिंग जिसको बोलते हैं, तो उसमें T test and Z test, इन दोनों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको आप लोग पढ़ लीजिए, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड है, अगली सीरीज में भी पूछा जा सकता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वो आया था एपीए से रिलेटेड। नेक्स्ट आया था रिसर्च रिपोर्ट रेफरेंसिंग स्टाइल, जो कि हमेशा पूछा जाता है कि जब भी हम रिसर्च रिपोर्ट जनरेट करते हैं तो कौन से रेफरेंसिंग स्टाइल को हमें फॉलो करना होता है। जैसे कि इसमें शिकागो फॉर्मेट जो है उसको हमने आपको बहुत बार बताया है कि इंपॉर्टेंट है, तो हम उसको एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नेक्स्ट किसी शिफ्ट में शिकागो फॉर्मेटिंग से क्वेश्चन ज़रूर आएगा। एंड टाइप्स ऑफ रिसर्च की अगर हम बात करें तो इसमें qualitative, quantitative and action research, इनसे क्वेश्चन पूछे गए थे। अब आप बोलोगे कि ये तो बहुत सारे क्वेश्चंस हो गए, मैम ने बताया कि सेवन क्वेश्चंस आए थे लेकिन ये तो बहुत लिस्ट बना दी। तो क्या होता है, जैसे जी टेस्ट और टी टेस्ट है, इनसे कंबाइंड एक क्वेश्चन था एग्जाम्पल के साथ। ये जो टाइप्स ऑफ रिसर्च है qualitative, quantitative and action research, इनका कंबाइंड एक क्वेश्चन था। तो इस तरह से आप लोगों ने देखकर चलना है। सो अभी जैसे एक्शन, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव आ गया, तो नेक्स्ट में हम experimental, ex post facto, descriptive research, इस तरह के एक्सपेक्ट करते हैं, right. And steps of research इस शिफ्ट में नहीं पूछा गया है, तो नेक्स्ट शिफ्ट में स्टेप्स ऑफ रिसर्च भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की कैटेगरी में काउंट होगा, right. So I hope research aptitude and teaching aptitude के सभी टॉपिक्स आपने नोट कर लिए हैं। नेक्स्ट आते हैं कॉम्प्रीहेंशन, जो कि एक बहुत डरावना टॉपिक बच्चों को लगता है कि हम इसकी जितनी मर्जी प्रैक्टिस करें पता नहीं एग्जाम में क्या पूछ लेंगे, तो इसका लेवल भी इजी आया था। करंट जो बजट था, जो फाइनेंशियल आजकल चल रहे हैं इश्यूज, उसी से रिलेटेड कॉम्प्रीहेंशन में क्वेश्चन पूछा गया था, डायरेक्ट क्वेश्चन था। एंड जो इंग्लिश में पैराग्राफ्स होते हैं, कई बार बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज उसमें यूज़ की जाती है कि स्टूडेंट्स नहीं समझ पाते एंड वो आंसर नहीं क्लियर कर पाते, लेकिन इस शिफ्ट में कॉम्प्रीहेंशन जो है वो बहुत ईजी था, इजी लैंग्वेज में था एंड क्वेश्चन भी इजीली जो है आप लोग पैराग्राफ में मार्क कर सकते थे, इस लेवल का आपका कॉम्प्रीहेंशन आया था।
नेक्स्ट बात करते हैं कम्युनिकेशन यूनिट की। ये भी एक इंपॉर्टेंट यूनिट है। इसमें हमेशा की तरह वर्बल एंड नॉन वर्बल जो कि एक श्योर टॉपिक होता है, इससे क्वेश्चन पूछा गया था। सॉरी, वर्बल से नहीं पूछा गया था, नॉन वर्बल से इस बार पूछा गया था। नॉन वर्बल के जो टाइप्स होते हैं उससे बेसिकली क्वेश्चन पूछा गया था। सो नेक्स्ट में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वर्बल के टाइप से क्वेश्चन पूछा जाए। नेक्स्ट ये हो सकता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कम्युनिकेशन। इसमें हमेशा की तरह वही पैटर्न था, assertion and reason based questions जैसे इसमें पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन आप लोगों से इस बार भी पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था models of communication. Models of communication में हमसे पूछा गया था मीनिंग एंड इसके टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन। तो ये दो चीज़ें आपको पढ़कर जानी है। एंड जैसे कि मैंने बताया कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कम्युनिकेशन ये इस बार भी आया था एंड ये एक्सपेक्टेड भी है क्योंकि काफ़ी बड़ा टॉपिक है अपने आप में ही एंड इसमें से हमेशा असर्शन रीजन के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। सो नेक्स्ट शिफ्ट के लिए वर्बल कम्युनिकेशन को आप लोग ध्यान में रख के चलिए। इस शिफ्ट में barriers of effective communication, mass media society का कोई अभी तक हमें क्वेश्चन स्टूडेंट्स ने नहीं बताया है। फिर भी अगर कोई ऐसा होता है, कई बार होता है ना स्टूडेंट्स मिस कर जाते हैं बताना, कईयों को ध्यान में नहीं रहता, फिर भी इस वीडियो के अलावा कोई क्वेश्चंस अगर हमें बाद में पता चलते हैं तो मैं वो कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी, तो आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट यूनिट आती है फिर हमारे पास mathematical reasoning and aptitude. So इसमें से बेसिक क्वेश्चंस पूछे गए थे हमेशा की तरह। एक क्वेश्चन आया था टाइप्स ऑफ रीजनिंग से, एक क्वेश्चन आया था नंबर सीरीज से एंड एक क्वेश्चन यहाँ पे जो था वो सिटिंग अरेंजमेंट से आया था। इसी के साथ स्टूडेंट्स अगली यूनिट पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि Paper 1 का एनालिसिस तो हम आपको साथ साथ बताते रहेंगे कि किस शिफ्ट में क्या पूछा गया, तो इससे भी आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। लेकिन पेपर 2 जो है वो आपका उसी दिन होगा, इसमें हम आपको एनालिसिस नहीं बता सकते। सो ugc net paper 2 का कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपके पास अगर गारंटीड होगा तो आप अच्छे से तैयारी अपनी कर सकते हो इन थर्टी डेज में। सो आपकी तैयारी अच्छे से हो, इसके लिए ये जो स्टडी मटीरियल है इसमें हम आपको देते हैं full syllabus updated notes and most expected MCQs. ये टोटल 17 सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है। सो जो भी आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, जो भी सब्जेक्ट है आप लोगों का पेपर 2 का, आप उसको यहाँ पे लिस्ट में ढूंढिए एंड इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए कि हमें ये कोर्स को चाहिए, ये कोर्स हमें एक्सेस करना है। जैसे ही कांटेक्ट करोगे जल्दी से जल्दी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी एंड आप इसको लाइफ टाइम के लिए यूज़ कर सकते हो। ये ना सिर्फ आपके पेपर में ugc net में बल्कि इंटरव्यू प्रोसेस में भी आपकी हेल्प करती है। इसकी फ़ी है सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपीज़, तो जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिए, ये आपको बहुत हेल्प करेगी 30 डेज में। नेक्स्ट यूनिट आती है हमारे पास logical reasoning. So logical reasoning बहुत से बच्चों को डिफिकल्ट लगती है, लेकिन जैसे कि हमारी लाइव क्लासेस में हमने आपको इसको करने के स्मार्ट ट्रिक्स बताए हैं एंड जो टॉपिक्स हमने आपको बताए थे कि ये पढ़ के जाओगे तो डेफिनेटली अच्छा स्कोर करोगे, तो मैं आपको बता दूं कि लॉजिकल रीजनिंग से सिर्फ वही टॉपिक्स आए थे जो हमने आपको बताए हैं एक्सपेक्टेड सीरीज में। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन जो कि आया था हेतु से, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था हेतु एंड प्रमाण से, ठीक है, ये मैं इंडियन लॉजिक की बात कर रही हूँ, ठीक है, प्रमाण से डायरेक्ट क्वेश्चन आया था एंड हेतु से डायरेक्ट क्वेश्चन आया था। उसके बाद इसमें पूछा गया था इंडियन लॉजिक जो था ना थोड़ा इजी था, पिछली बार की तरह डिफिकल्ट नहीं था। पिछली बार थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस थे, ऐसे ऐसे एग्जाम्पल थे कि बच्चों को नहीं आते थे। इस बार लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। एक क्वेश्चन आया था इसमें बुद्धिज्म से रिलेटेड कि बुद्धिज़्म जो होते हैं, बुद्धिस्ट लोग जो होते हैं वो कैसे उनकी एजुकेशन होती है, क्या उनका बैकग्राउंड होता है, कैसे वो पढ़ते हैं, उनके फाउंडर कौन थे। बेसिकली फाउंडर से क्वेश्चन पूछा था इस बार, लेकिन आपने सब कुछ पढ़ के जाना है कि कैसे ये पढ़ते हैं, क्या इनका कल्चर होता है, जो भी मतलब हमारी वीडियोस में आपको मिलता है वो काफ़ी है, ठीक है। उसके बाद आता था एंशियंट स्कूल्स में क्या क्या होता है। अब जैसे मैंने इस बताया इस बार बुद्धिज़्म का था, नेक्स्ट टाइम हो सकता है गुरुकुल, ठीक है, गुरुकुल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए कि गुरुकुल में कैसे कैसे पढ़ाई होती है, वहाँ के क्या पैटर्न रहता है पढ़ाई का, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद हमेशा की तरह एनटीए का फेवरेट जो एक रहता है वो है डिडक्टिव एंड इंडक्टिव रीजनिंग, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। एंड एक क्वेश्चन पूछा गया था classical square of opposition, classical square of opposition से एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था एंड एक पूछा गया था मूड्स एंड फिगर से। तो ये जो है ना स्टूडेंट्स, ये पूरी यूनिट एक वन आवर वीडियो हमने बनाई है, आप उसको ज़रूर देखिए। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस इस यूनिट को आप दो से अभी तक नहीं पढ़ी है ना अगर बिल्कुल भी, तो दो से तीन दिन में आप इसको इजीली कर सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है एंड एनटीए की फेवरेट है, तो इससे इससे बहुत मतलब सात से आठ क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। वेन डायग्राम और इन चीज़ों से रिलेटेड कोई नहीं था, एलर्जी से भी रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं था, बस ये जो मैंने मार्क किए हैं यही यहाँ पे पूछे गए थे। नेक्स्ट है डेटा इंटरप्रिटेशन। डेटा इंटरप्रिटेशन जो कि बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो मैं बता दूं कि बहुत इजी क्वेश्चन था। Basic calculation, basic percentage and ratio से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। प्रीवियस फाइव ईयर के अगर आप पैटर्न को भी फॉलो कर लेते हो ना ugc net के, तो भी आप लोगों का यहाँ पे डेटा इंटरप्रिटेशन काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर सकते हो। तो अभी तक जितने भी बच्चों ने ये पेपर दिया है Shift 1 में, उन सभी का यही कहना है कि डेटा इंटरप्रिटेशन के सारे के सारे क्वेश्चंस उनके बिल्कुल ठीक है। उन्होंने मतलब जो वीडियोस हमने बनाई है सिर्फ और सिर्फ वही देख करके गए थे, छः से सात वीडियोस देख करके गए थे, उसी के बेसिस पे उनको लगता है कि डेटा इंटरप्रिटेशन उनका बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट यूनिट आती है आईसीटी। आईसीटी जो यूनिट है इसमें से पूछे गए थे टोटल सिक्स क्वेश्चंस। सो आईसीटी में एक क्वेश्चन पूछा गया था कन्वर्जन से रिलेटेड। अब यहाँ पे देखोगे आप लोग सिलेबस में कहीं पे भी कन्वर्जन नहीं मेंशन किया है, तो हमेशा जैसे मैं बताती हूँ कि यूजीसी जो है सिलेबस में जो नहीं दिया होता है वहाँ से भी क्वेश्चंस पूछता है। सो कन्वर्जन में बेसिकली आता है हमारे पास बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन, ठीक है, डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन, ये मतलब थर्टी मिनट्स में आप सीख जाओगे, बहुत ईजी मेथड है। सो, ये क्वेश्चन आया था। एक एक क्वेश्चन आया था हमारा क्रोनोलॉजी से रिलेटेड, जैसे कि पहले भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी वो वाला आया था, जैसे होता है बिट, बाइट, गीगाबाइट, मेगाबाइट, ठीक है, इसको हमें अरेंज करना था, स्मॉलेस्ट कौन सा है, लार्जेस्ट कौन सा है, तो ये वाले क्वेश्चन पूछे गए थे बिट्स एंड बाइट्स से रिलेटेड, ठीक है। सो क्रोनोलॉजी के क्वेश्चन हमेशा आते हैं। नेक्स्ट पूछा गया था हमसे जनरल एब्रीविएशन, जिसको कि सिंपल हम फुल फॉर्म बोलते हैं, तो इसमें नया कुछ नहीं था। इसमें एक वॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन था। इसमें एक वीडियो का लिंक एक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, ठीक है स्टूडेंट, जो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स आपको मिलेंगे उनको फॉलो कीजिए। सो फुल फॉर्म से रिलेटेड एक वीडियो है, उसमें सिर्फ मैंने 20 से 25 टर्म्स बताई हैं। अगर आप लोग सिर्फ उनको भी पढ़ के जाते हो ना तो भी आप मतलब आईसीटी में काफ़ी है आप लोगों के लिए, अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो, ठीक है। एंड आईसीटी में करंट अफेयर से एक क्वेश्चन पूछा गया था, वो पूछा गया था सुपर कंप्यूटर से रिलेटेड। सो वो मैं आप लोगों को डिटेल में बता चुकी हूँ कि सुपर कंप्यूटर्स का जो लेटेस्ट वर्जन है, क्या उसका रोल है, कैसे वो काम करता है, सो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। सो एक क्वेश्चन ही था करंट अफेयर्स का। नेक्स्ट यूनिट आती है फिर हमारे पास पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, जिससे बहुत बच्चे डरते हैं लेकिन बहुत ईजी है। ईजी भी नहीं बोल सकते, लेकिन इसमें एक्सपेक्टेड होता है कि क्या क्या पूछा जा सकता है। सो, इसमें millennium development and sustainable development goal से एक क्वेश्चन मिलेनियम से पूछा गया था, एक सस्टेनेबल से पूछा गया था। दूसरा क्वेश्चन, जैसे कि अगर आप मेरी छः बजे वाली करंट अफेयर वीडियो देखते हो तो उसमें मैंने आपको कॉप 25 से लेकर के सॉरी कॉप 25 से लेकर के कॉप 28 तक का क्वेश्चन पूरे बताए हैं, मैंने आपको ये होमवर्क भी दिया था। तो एक क्वेश्चन एज इट इज इसमें इसी में से आया था। सो, इस बार पूछा गया था कॉप 25 से क्वेश्चन, तो नेक्स्ट टाइम हो सकता है कि कॉप 26 पूछा जाए, 27, 28, 29 पूछा जाए, ठीक है। कहाँ पे होना है, जो हो चुका है वो कहाँ हुआ है, जो होना है वो कहाँ होगा, मेन थीम इसकी क्या थी, किस चीज़ पे इस कॉप 25 में फोकस रखा गया था, ये पूछा जाता है। नेक्स्ट हमेशा की तरह क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस एग्रीमेंट, एक क्वेश्चन इससे था, एक क्वेश्चन इससे था। एंड मोस्ट एक्सपेक्टेड जो हम नेक्स्ट सीरीज में देख रहे हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं पंचामृत स्कीम, जो कि करंट अफेयर्स में आएगी। इस पर एक सेपरेट करंट अफेयर की वीडियो में लेकर आऊंगी, पंचामृत स्कीम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड एक क्वेश्चन पूछा गया था क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, जो कि है ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। इसमें बेसिक फोकस जो किया गया था वो किया गया था एक प्रोटोकॉल पे जिसका नाम है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये ओजोन डिप्लीशन से रिलेटेड होता है, आप लोगों को मैंने बताया है। सो, उससे क्वेश्चन पूछा गया था। एंड इसी के साथ स्टूडेंट्स एक पूछा गया था एनर्जी से रिलेटेड।
अब आप बोलोगे एनर्जी से रिलेटेड क्या क्वेश्चन था, तो ये मैंने अपनी करंट अफेयर की वीडियो में, मेरे करंट अफेयर के टोटल नाइन वीडियोस हो चुके हैं, मैंने उनमें आपको डिटेल में एनर्जी के क्वेश्चंस बताए हैं। सो इसमें पूछा गया था इंडिया की रैंकिंग क्या है, एनर्जी कंजर्वेशन में इंडिया की रैंकिंग क्या थी पहले, अब क्या है, सोलार जो होते हैं उससे रिलेटेड इंडिया की रैंकिंग क्या है। तो एनर्जी, सोलर, ये सब चीज़ों से रिलेटेड करंट अफेयर्स आप पढ़ लो, वो काफ़ी हैं। वही मैं कह रही हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल पर शाम को छः बजे डेली करंट अफेयर्स की फ्री क्लासेस होती हैं। डिटेल में भी अगर चीज़ को नहीं पढ़ते हो ना उसमें, वैसे तो मैंने डिटेल में बताया है, फिर भी वो क्वेश्चंस एज इट इज़ आए थे, ठीक है। सो इसको आप लोग देख सकते हो। नेक्स्ट जो है वो है हमारे पास हायर एजुकेशन सिस्टम, जो कि हमारी लास्ट यूनिट है। हायर एजुकेशन सिस्टम से पूछे गए थे कुछ टॉपिक्स। सॉरी स्टूडेंट्स, यहाँ पे थोड़ा सा एक्चुअली कंफ्यूजन हो गया है, जो मैंने आपको बताया बुद्धिज्म एंड फाउंडेशन, ये वाला क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछा गया था, ठीक है, कि बुद्धिज्म के फाउंडर कौन से हैं। एंड जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो ये हो सकता है कि जो गुरुकुल है वो कैसे काम करते हैं, एंशिएंट इंडिया कैसे आ, काम करती है, पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में किस तरह से एजुकेशन का पूरा का पूरा जो है वो प्रोसेस रहता है, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे। एंड हायर एजुकेशन में लेटेस्ट इनिशिएटिव से क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारी एजुकेशन को और बेहतर बनाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं, कौन सी एप्लीकेशंस लॉन्च की हैं। तो इसमें दो क्वेश्चंस पूछे गए थे करंट अफेयर्स के, जो लेटेस्ट इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। एंड मैं आपको बता दूं, हमारे स्टूडेंट्स ने ये कहा है कि जो मेरे प्रीवियस एट नाइन लेक्चर्स हैं करंट अफेयर्स के, एक क्वेश्चन उसी में से एज इट इज़ पूछा गया था, कोई भी स्टेटमेंट में भी चेंज नहीं था। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ इन चीज़ों को अच्छे से फॉलो कीजिए, स्मार्ट ट्रिक्स को फॉलो कीजिए, हार्ड वर्क नहीं कीजिए, ठीक है। सो ये थे हमारे टेन यूनिट्स का एनालिसिस आज के, यानी कि नाइन्थ जुलाई का day one shift one morning shift का पेपर। अभी इवनिंग शिफ्ट जो है इस टाइम पे चलने वाला है, तीन बजे से छः बजे तक इवनिंग शिफ्ट का पेपर होता है। जैसे ही उसका भी हमें पता चलता है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वो भी मैं आप लोगों के साथ जल्दी से जल्दी शेयर करूंगी। तो आप लोग जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जल्दी से इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए एंड आप इस एनालिसिस के अकॉर्डिंग ही अपनी प्रिपरेशन करते रहो। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। कोई भी क्वेरी है, कोई भी इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा आप चाहते हो तो आप लोग मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। ये वीडियो हेल्पफुल रही है, ऐसी वीडियो और भी चाहते हो तो भी मुझे कमेंट कीजिए एंड कोर्स को ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पर आप लोग जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट कर लीजिए। So thank you so much and I wish you all the very best.